हेलो फ्रेंड्स मैं रोईत्कमार स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल मैच से दोस्ती में फ्रेंड्स आज हम लोग सेसन करने जा रहे हैं पाइप और किस्टन चाप्टर पे फ्रेंड्स यह हमारा पार्ट 6 है पार्ट 5 अभी तक मैं करके यह हम लोग सेसन करता है तो फ्रेंड्स अभी तख हमने बेसिक लेइबल से मोटरेट लेइबल को प्रेस कर लेए मनाइबड करें। तो आप्टनी नोट्फिक्स न पहुच जाए तो अइए हम लोग सम्मेख ववाद दिना करते हुए अपने सेतन को स्टाट करते हैं तो पाइप एंड किस टर्न हम लोग करने जा रहे है तो हमारा पहला कोस्टन इस पकार है धीर धीर कोस्टन को करते जाएंगी और इसका किस तरह के समों लोग इस question को करते हैं वो भी समस्ते जाएंगे ठीक है friends तो आईए हम लोग पहला question स्टार्ट करते हैं दिया हुए हमना पहला question इस पकार है tap A can fill a tank in 48 minutes more than the time it takes to fill a tank by A and B यानि tap A है जो null A है वो 48 minutes अर्धिक समय लेता है किस से तो null A और null B द्वारा जो समय लिया आता है एक साथ यह हमारा question number one हुआ part six का तो क्या बोल रहा है कि जो null A है वो 48 minutes अधिक समय लेता है किस से तो null A और null B के द्वारा जो एक साथ समय लिया जारा भरने के लिए उससे A है जो 48 minutes अधिक लेता है यानि null A और null B टंकी को भरने में x minute या घंटा लेता है तो null A है जो 48 minutes यानि x plus 48 minutes यानि null A और null B है जो x minute कितना minute लेता है तो x minute लेता है टंकी को भरने के लिए अगर एक साथ नल खुला जाए दोनों नल A और B तो नल A कितना लेता है? X प्लस 48 यानि या 40 मिन जार लेता है उसके बाद दिया हुआ है Tap B can fill the tank in 27 minutes more than the time it takes to fill a tank by A and B तो B के बारे में बोरा है कि जो नल B है वो नल A और नल B के द्वारा एक साथ काम किया गया है जितना time है उससे 27 minutes जार लेता है यानि X प्लस 27 तो friends X का value हम लोग सबसे पहले कैसे निकाल लेंगे? तो मैंने आपको बताया था प्रिवियर सेशन में कि अगर ऐसा condition दिया रहा है A प्लस B X मिनट A X प्लस 48 B X प्लस 27 यानि ये क्या हमारा more one है कितना है? X से कितना ज़्यादा है? तो 48 ज़्यादा है यानि more one और ये कितना हुआ हमारा more two हुआ तो X का value उन लोग कैसे निकालते हैं? तो एक फ्रॉमूला क्या होता है? A प्लस B का time निकालने के लिए यानि x के value निकालने के लिए formula क्या होता है root under more 1 into more 2 friends इस तरह का question हम लोग time and work chapter में भी कर चुके है उसी तरह का concept भी हम लोग pipe and kistan chapter भी हम लोग use करते है तो more 1 कितना है हमारा more 1 48 है तो 48 into more 2 कितना है तो 27 है तो अब हम लोग 48 है 48 को लोग कैसे लिख सकते है 16 into 3 लिख सकते है कैसे लिख सकते है तो 16 into 3 लिख सकते है और 27 को 9 into 3 लिख सकते है इससे क्या फायदा होगा सब square root में अपने आप बट गया है 16 का square root कितना होता है 4 होता है और 3 और 3 9 हो गया 9 का square root कितना होगा 3 होगा और यहाँ एक और 9 है तो 9 कितना होगा? 3 होगा. यानि अब x का value आगा, कितना आगा हमारा? 4 ती है 12, 12 ती है 36. यानि x का value कितना आगा हमारा 36? यानि null a और null b है, जो 36 minute में tanky को भर देता है. यादि एक साथ null a और null b खोला जाता है, तो 36 minute में tanky को भर देता है. question में क्या निकलना है how long will the tank be filled by tap है तो A जो A है वो कितना minute में अकेला करेगा तो कितना minute में टंकी को भर पाएगा यानि null A का हमें time निकलना है time कैसे निकलनेंगे तो null A कितना है हमारा x प्लस 48 x कितना हमारा तो x हमारा 36 है इनि 36 प्लस 48 तो कितना आजाएगा हमारा 8 6 1441 यानि 84 आजया कितना आजया 84 मिनट आजया यानि null A है जो अकेला अगर खोला जाएगा तो 84 मिनट में टंकी को भर लेगा तो तो 34 मिनट में टंकी को भर लेगा तो friends यह हमारा concept है इस तरह का जब भी आपको pattern दिखे a प्लस b एक्स मिर्ट में a है जो x प्लस more 1 b प्लस x प्लस more 2 तो x का value कैसे निकालते हैं root under more 1 into more 2 कर देते हैं तो हमारा x का value आएगा और जो question में बोलेगा a का निकालने लिए या बी का निकालने लिए time उस तरह के समलोग put कर देंगे value x का तो हमारा निकल जाएगा answer तो हमारा answer कितना आगया 84 minute हमारा answer हो गया तो friends उम्मीद करते हैं कि question number 1 आपको समझ में आ गया होगा तब लोग next question की और बढ़ते हैं अब लोग friends question number 2 करने जा रहा है तो आईए देखते हैं हमारा question क्या बोल रहा है if two pipes, दो pipe है in a tank walk together, the tank is filled in six hours यदि दो pipe है, तो मान लोग की A और B pipe है वो अगर एक साथ खोल दियाता है तो मारा जो टंकी है वो 6 minute में 6 घंटा हम भर जाता है if first pipe is nine hours quicker than the second जो पहला pipe है, जो second pipe से वो quicker है, जली-जली भर पाता है तो 9 घंटा quicker है then how long will you take to fill the tank by second pipe तो पुत रहा है कि second pipe कितना देर में भर पाएगा ठीक है, तो इस question को हम लोग कैसे करेंगा friends सब से पहले हैं पहला जो pipe है हम लोग उसको A मान लेते हैं और दूसरा pipe है उसको हम लोग क्या मानते हैं बी मान लेते हैं B जो दूसरा नल क्या माने है second pipe को second जो null है second जो pipe है उसको हम लोग क्या माने B माने है और first pipe को A माने है तो question में दिया हुआ था कि जो पहला pipe है यानि A है वो दूसरे pipe से quicker है कितना तो 9 hour quicker है यानि B अगर X hour ले रहा है तो A कितना लेगा X plus 9 hour लेगा तो friends एक मैने time and work time and work में ही सिखाया था आपको कि अगर A और B का क्या दिया हुआ है time दिया हुआ है तो दोनों कितना मिलकर time में समाप कर लें काम इसमें तो क्या करेंगे टंकी को भरना ही काम है तो टंकी को कितना मिन भर देंगे कैसे निकाल लेंगे तो A plus B का अगर time निकालना हो time निकालना हो तो कैसे निकालता है A का time into B का time divided by A का time दिवायद ब्लस में B का time यानी A into divide by A plus B उसी तरीका का हम इसमें भी लगाएंगे तो कैसे लगाएंगे A कितना है हमारा A है x plus 9 अकितना हो जागा तो एक्स प्लस नाइन और नल मिलके यहाँ पर दिया गुआ था 6 घंथा तो बराबर 6 घंथा के तो फिरंड इस से क्या होगा अगर आपको ऑप्षन दिया रहेगा तो डायरेक्ट आप ऑप्षन पूट किज़ेगा 4-5편 तो पूट करके आप 6 लियाएगा तो आपका एंसर आजागा नहीं तो आप quadratic solve किजेगा quadratic equation बनेगा तो आजी solve करते हैं तो यह कितना है x square प्लस में 9x हो गया इसको multiply कर दिये तो और यह 2x प्लस 9 उधर जाएगा तो कितना हो जाएगा 12x प्लस 54 तो f square प्लस 9x है तो कितना हो गया ह हमारा x square 9x है 12x है इधर जाएगा कितना हो जाएगा minus 3x यह कितना हो जाएगा minus 54 बराबर में 0 हो जाएगा ठीक है यह हमारा घंटा आ रहा है के नहीं जो value में put करने पर 6 घंटा आ जाएगा वही हमारा क्या होगा answer होगा लेकिन इसमें तो हमें option नहीं दिया वा तो हम लोग क्या करने है तो x square minus 3x minus 54 बराबर 0 हो गया अब आपको quadratic equation solve करने आता होगा तो कितना यह minus है और यह minus 54 है तो क्या होता है 54 और यहाँ one coefficient से क्या होता है multiply होता है तो 54 और one से multiply होगा है कितना आ गया minus 54 तो उसा number कि multiply करने पर minus 54 और plus करने पर कितना है minus 3 तो कितना होगा minus 9 plus 6 करेंगे तो minus 9 plus 6 तो कितना होगा minus 9 ले रहे हैं और 6 ले रहे हैं तो minus 9 into 6 कितना होगा minus 54 भी आ गया और minus 9 plus 6 कितना होगा यानि माइनस नाइन और 6 होगा तो आए एक स्कूर चाएथ माइनस 9x प्लस 6 x ब्रावर में 0 आ गया अब उपर यहाँ कर लेता है एक स्कूर था माइनस 9x प्लस 6 x माइनस 54 ब्रावर 0 तो इसको अब सॉल्ट कर लेंगे हमारा एंसर आ जाएगा तो कितना होगा एंसर हमारा, x हमारा common लेते हैं, तो x-9 प्लस में, यहां 6 common लेते हैं, तो x-9 ब्राबर 0, तो अब कितना होगा हमारा, x-9 और यहां कितना होगा, x-6 ब्राबर 0, तो x-9 ब्राबर 0, एक आ गया, और x-6 ब्राबर 0, तो हम लोग यहां क्या देख रहे हैं, कि x- यहाँ देख रहे हैं कि x plus 6 0 तो x का वैलू कितना गया मैने शिक्स आ गया तो एक्स हमारा टाइम नहीं होता है यानि एक्स ब्लावर नाइन आ गया कितना गया हमारा x का वैलू how long will it take to fill the tank by second pipe यानि second pipe के द्वारा कितना लिया गया है वो निकालना यानि क्या निकालना था एक्स का वैलू निकालना था ड्राइक्ट हम लोग अप्शन से भी वैलू को पुट कर देता हमारा क्या आता एंसर आया था नाइन आवर हमारा एंसर आ गया तो फ्रेंड्स अब हम कोसे नमर थर्ट की और बढ़ते हैं उम्मीद करते हैं कि आपको सेशन पस अगर पसंद पर अधूरा थाçar हमारा चैनल को लाइक करते हैं और हमारे वीडियो को चैनल को सब्काइब करते हैं हमां वीडियो को लाइक करते हैं तो इसमें दिया हुआ हमारा नावर थर्ट इस Preकार है टू पाइप्स दो पाइप है कं फिल ए टैंक्ट वत वाटर in 6 एं 10 10 hour, respectively, यानि 2 पाइप भर ने वाला, जो 6 और 10 घंटा में भर पाते हैं, और थर्ड पाइप, और तिसरा पाइप है, यानि एमटी इट इन 3 अबर, और जो तिसरा पाइप है, वो क्या करताःँ, घाली कर देताहा, if the pipes are be opened यदि pipe है जो खाली हो in order at 6, 7 and 9 am रिस्पेक्टल भी यानि pipe है जो क्या हो रहा हमारा open खोला जा रहा है 6 am में 6 बजे फिर 7 बजे फिर 9 बजे then the tank will be emptied है तो पुछ रहा है कि tank हमारा कितने दिर में खाली हो जाएगा फ्रेंड इस तरह क्या करेंगे आईए देखते हैं तो पहले सब्सक्राइब क्या करना है यह देखते हैं यह हमारा question number 3 सब्सक्राइब पाइब है तो pipe भरने माला को हम लोग positive करेंगे A pipe, B pipe और जो तिसरा pipe है उसको negative से करेंगे खाली कर रहा है तो A pipe कितना देड लगा रहा है तो A pipe भरता है कितना मिनट में तो 6 मिनट में और B pipe 10 मिनट में और C pipe 3 मिनट में 3 घंटा में A 6 घंटा में B 10 घंटा में C 3 घंटा में सबका घंटा है उसके आद हम लोग क्या करेंगे total work निकाल लेंगे सबसे पहला काम है total work निकालना यानि tank हमारा कितना capacity है उसका वो निकालता है या total work क्या हो जाएगा क्योंकि pipe and piston चाप्टा है total work किसको denote कर रहा है तो tank का capacity है उसको denote कर रहा है तो 6, 10, 3 का LCM कितना हो जाएगा 30 तो हम लोग क्या लिते हैं 30 यानि tank का capacity कितना है 30 उसके बाद हम लोग क्या करेंगे efficiency निकालेंगे या flow निकालेंगे क्या निकालेंगे हम लोग efficiency या flow efficiency या इसको flow बोलता है तो कैसे निकालेंगे total work बटा में time यानि 30 बटा में 6 कितना हो जाएगा plus 5 30 बटा में 10 कितना हो जाएगा कि अगर तीनो नल को एक साथ खोल दिया जाए तो क्या होता है ठीक है अगर positive efficiency आएगा तो हमारा क्या होगा भरेगा और negative में आएगा efficiency तीनो नल को मिलके यानि खाली होगा तो a plus b plus c कितना होगा पांस तीनाट और माइनस 10 यानि plus 8 और माइनस 10 plus 8 और माइनस 10 कितना होगा minus 2 होगा यानि हमाद तंकी वो खाली होगा और question में भरेगा है कि हमार तंकी कितने दिर में खाली होगा वो निकालना है ठीक है अब according to question, question में क्या भराता तो हमारा जो नल है वो 6 बजे, 7 बजे, 6 बजे, 7 बजे और 9 बजे खोला जाता है यानि पहला जो नल है उसको कितना बजे खोला जाता है तो 6 एम में खोला जाता है और दूसरा नल है उसको कितना बजे खोला जाता है तो 7 एम में खोल जाता है पिर तो तिसरा नल है उसको कितना द्रम खुलाता है? 9 एम में यानि 9 बजे सारा जो नल है वो खुला रहेगा 9 बजे के बाद सारा नल क्या होगा? खुला रहेगा तो हम लोग देख लेंगे कितना मिनट का डिफ्रेंस है? 6 से 9 यानि 3 घंटा में कितना भर रहा है नल A द्वारा टंकी वो निकाल लेंगे उसके बाद फिर नल B के द्वारा 7 से 9 यानि 2 घंटा में कितना भर रहा है टंकी वो देख लेंगे फिर तिसरा में क्या होता है? 9 बजे क्या होता है? 3 नल खोल दिया रहता है तो फिर खाली होने लगा तो कि हमने यहां क्या देखा कि तीनों नल खोर रहा है तो हमारे टंकी वो क्या हो रहा है खाली हो रहा है कैसे पता चला जो कि माइनस में है यानि एफिसेंसी क्या है माइनस में है यानि टंकी हमारा खाली होगा तो आई ये फ्रेंड्स अब हम लोग तो time है, तो इससे क्या होगा, efficiency into time, क्या हो जागा, walk निकल जागा, यानि कितना quantity यवी टंकी भर रहा, एक है, द्वारा 3 घंटा में, वो निकल क्या होगा, प्लस में, b into 2, और जो b है, वो 2 घंटा क्या करता है, 7 से 9 है, तो 7 से 9 कितना हो जागा, यानि जो b pipe है, वो क्या होता है, 2 घंटा में कितना quantity भर पाएगा, वो निकाल लेंगे, तो कितना भर रहा है, ये पहले निकाल लते हैं, तो a into 3, ए कितना है हमारा, a 5, यानि 5 या 15, फांत या 15, फांत या 15, प्लस b कितना है, तो 3 है, तो 3 इंटा 2, यानि 5 या 15, 15 प्लस में छे 21, या 21 सी इट हमारा जो तकis 19 हमारा जो ठंकी है, जो 6 से 9, और 7 से 9, यानि 21 सी इट दोनों मिलकर a और b, दोनों nal, A नल तो 6 बिज़ है और जो B 5 है वो 7 बिज़ से डाट है तो 9 बिज तक दोनों जो नल है वो 21 टंकी को भर दिया कितना इनित को भर दिया है 21AL टंकी को भर दिया है अब कोसर में क्या पूर साथा Is points ए कितना है पांथ है तो पांथ है पंद्रा और बी कितना है तीन है तो तीन दूनी छे यानि पंद्रा छे 21 निट हो गया तो अब क्या होगा नल सी भी खोल दिया आता है यानि अब तीनो नल क्या है खुला हुआ है तो तीनो नल खुला हुआ है तो हमार टंकी कितना मिन खाली हुआ है तब निकलना है time निकलना है can country कितना मिनेट में खाली हो जाया कितना अ mana हुगा सबतो झाएं कितना खन्ता हुगा सब खाली होला तो कैसे निकलेंगे टोटल कितना हुगा यानि इक आ भड़ा हुगा वोई काली होगा यानी कारम है यह предлож after कितना है 3 नल का Quran निए खाली होगा उसको क्या दूनोट करा दा हमारा 10.5 हो जाए का वैश्या फ़िना गंटता में हमारा जो तंकी का लोगा खाली होगा तो 10.5 अवर में मैं हमारा जो तंकी वह हो हो जाएगा एस ब्र समझ लेता है सब्सें दिया वाट यह है जो च्छे घंटा लेता है जो च्छे घंटा लेता है वी दस घंटे है और सी है जो फ conference क क्ला ऍ़ेख तेन धाल लेता हमने क्या क्या एथिका कंग तैंक क्वाल इती निकाल लिया कितना quantity एती है तो 30 हो गया हमारा total work हो गया उसके क्या कि हम लोग efficiency निकाल दिया था कि सब 6 बज़े 7 बज़े और 9 बज़े 23 नोल खोल दिया रेते है पहला नल 6 बज़े खुल रहता है दूसरनब 7 बज़े और 3 नोल 9 बज़ nya यानि जो 9 बज़े के बाद है तिनो नल खुला रहता है यानि ए है जो 3 घंटा में कितना काम किया या 1 जो 2 घंटा में कितना काम खें तो 21ingo मिलाकर 21 टंकी को भर पाता है सी माइनस का दाइंग निकालना हमें तो कैसे निकालेंगे टोटल वर्क यानि टोटल वर्क कितना है 21 टंकी को भरा है तो 21 बटा में इपसेंजी 21 प्रादो कितना होगे 10.5 आवर एंसर हो गया तो फ्रेंट्स उमीद करते हैं कि आपको समझ में आ गया कोस्टन लव 2 भी समझ लाए होगा तब हम लोग कोस्टन लव 4 की और बढ़ते हैं ठीक है फ्रेंट्स प्रेंट्स अब हम लोग कोस्टन अब फोर्ड करने जा रहे हैं बहुत ही इजी कोस्टन है तो आईए देखते हैं हमारा कोस्टन क्या बोर रहा है और टैंक एक टैंक है विल बिट ट्वेल बकेट्स फिल बिट वार्टर यानि एक टैंक को भर जाता है 12 बकेट से यानि 12 बाल्टी से विट इच बकेट होल्स 22.5 लिटर और और हर जो बाल्टी है जो कैपिसिटी उसका है 22.5 लिटर वार्टर रखने का है और टैंकी को 12 बकेट से भर जाता है और हर जो बाल्टी है 12 बाल्टी यानि एक बाल्टी हर बाल्टी है वो 22.5 लीटर का है तो 12 बाल्टी तो 12 बाल्टी से multiply कर देंगे तो हमारा जो total water कितना है यानि total कितना capacity tank का वो हमें पता चल जाएगा तो फिर क्या बोड़ा है how many buckets of 18 लीटर capacity can this tank be filled तो पूच रहा है कि यदि हमारा अठार लीटर capacity रहे किसी बाल्टी का तो कितना बाल्टी लगेगा यानि कितना बाल्टी उपयोग होगा यह में निकालना है यानि total number of buckets से निकालना है तो हम लोग सबसे पहले क्या करेंगे इस है question में हमारा question 4 है सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे tank का capacity निकालेंगे यानि water है कितना कितनाister water है यानि 22.5L हर बाल्टी में कितनाуем होता है य हमारी यूज हो रहा है बाल्टी बार्टी वार्टेज्ञक तोल कितना हो गेँ हमारा इतना हो गया या इसको बोल सकते हैं कि हम हमारा टैंक कापसिटी कितना है तो 22.5 mt22 खेंक का लिटर और 12 रारा कर दिये इसे कितना पानी है वो निकल के आ गया, किमारा कितना टंकी में पानी है, वो निकल के तो टॉटल नंब्र हुबाटिटी और डिभाइड वै कितना लीता रॉटर ये तो निकलके आ गया है कि टॉटल क्लू कितना वाटर्वाटर है और अब क्या करें अठाया लीटर अगर वाटर है हर बालती का तो कितना बाल्टी उप्यों होगा तो आपको खुछ नहीं करना है तिदे आप 18 से डिवाइट करदी किसी डिवाइट किजे तो जो नंबर अफ दिया हुआ इतना लीटर है उसके बाद जो दिया हुआ है कि अठाया लीटर वाटर हर बाल्टी में उप्योग हो रहा है तो कितना बाल्टी तो उससे डिवाइट कर दिये तीन से तो हमारा टोटल नंबर वो बकिट्स आ जाएगा यह हमें निकालना था है यह हमारा को सना फोर्स होता हमारा जो 15 एंसर हो आपने देख लिया सबसे प्रेंट क्या रहे थे हम लोग टोटल नंबर वो यह निकाल लिए और जो दिया हुआ था वाटर यानि अठाया लिटर वाटर कितना यह भरेगा कितना बंकेट्स यूज होगा उसे डिवाइट कर दिये तो हमारा एंसर आ गया कितना आगया पंदरा एंसर आगया ठीक है तो हम लोग कुछन आफ फाइब क्यों बढ़ते हैं तो यह भी काफी इंपोर्टेंट कुछन है तो आई यह देखते हैं हमारा कुछन क्या बहुत रहा है यानि एक्स बटा पांच भाग वाटर वो क्या है भरा हुआ है टंकी में तो हम लोग क्या जानते हैं जो हमारा डेनुमेटर होता है वो क्या सो करता है तोटल पार्ट एक्स बटा पांच दिया हुआ है तो यह क्या है डेनुमेटर क्या सो करता है तोटल पार्ट यानि टोटल टोटल कितना भाग है वो सो कर रहा है यारी टोटल कितना भाग है पांच भाग टोटल है जिसमें से X भाग है उसके वाद बोर रहा है कि वेंट 32 लिटर of water is taken out यदि 32 लिटर water taken out निकाल लेंगे हम लोग then the tank become unity यानी X unit के value कितना दिया हुआ है तो X unit के value हमें 32 लिटर दिया हुआ है 32 लिटर दिया हुआ है एक स्यूट पता नहीं कितना है लेकिन एक स्यूट का वैलू दिया हुआ असली में कितना 32 लिटर तब तो हम जो 32 लिटर पानी को भड़ा हुआ है तो उसको निकाल लेंगे तो क्या हो जाता है खाली हो जाता है उसके बाद दिया हुआ है find the 2.58% of 400 हमें निकालना क्या है तो 2.58% यानि जो एक्स युट है उसका निकालना है एक्स कितना है परसेंट ओफ 400 ओफ 400 ठीक है यह हमें निकालना है if the capacity of the tank is 80 लिटर यदि capacity tank का कितना है 80 लिटर यहां मैंने क्या आपको बताया जो डियोमेंटर में होता है वो क्या सो करता है total कितना भाग है यानि 5 युट का भाग आपको दिया हुआ है कितना असल में 80 लिटर कितना दिया हुआ है 80 लिटर तो एक यूट कितना होगा हमारा तो एक यूट हमारा हो जागा आपको 80 बटा 5 कितना हो जागा 16 लिटर यानि एक यूट का भाग कितना है 16 लिटर तो हम लोग क्या यहां बताए आपको एक सी यूट कितना है 32 लिटर का तो हमें 32 लिटर अगर निकालना, 32 लिटर का हमें वैलू अगर पता करना हुए material हुए Fields हैं तो कितना आगा हमारा 32 निकालना है तो हमें क्या निकालना है तो हमें क्या निकालना है 2.5 x percent of 400 कितना निकालना है तो 2.5 x percent of 400 तो कैसे हम लोग निकालनेंगे तो x कितना आया हमारा तो x हमारा आया है कितना तो x के value 2 आया है ये 2. एक्स कितना है 2 percent percent मतलब 100 into 400 तो 100 100 से 400 कट गिया कितना बार में 4 बार में ठीक है तो 2.5 into 2 तो कितना होता है 5 हो जागा 5 into 4 कितना हो गया 20 यानि हमारा जो answer आगा वो कितना आगा हमारा answer तो 20 answer आगा कितना निकालना था 2.5 x percent of 400 तो कितना आगा x कितना था हमारा 2 अथा percent मलब 100 into 400 तो 100 से 404 और 4 दुनिया 2.5 into 8 कितना हो जागा हमारा 20 answer हो गया तो fence हैक वा और समझ लेते हैं, कटनाई कहीं हुआ खो तो, सबसे प्रहेश दो बटा पांच भाग भरा हुआ था, यानि X बटा पांच भरा हुआ था, तो हमने क्या बताया, कि जो उपर होता, numerator होता है, और निति होता है, डोटल मेंटर होता है, तो डोनेटर किसको सो करता है जो total part को तो हमें question में दिया हुआ था total quantity है कितना तो 80 unit का है तो 5 unit का value 5 unit का value कितना है 80 liter तो 1 unit कितना है 16 liter अगर यहां x unit का value कितना है 32 liter हमें x का value चाहिए x है कितना fraction में तो x का अगर value चाहिए यहां 32 liter है तो 16 into 2 कर दिये तो 2 से इधर किये है यानि 2 unit के value कितना है 32 liter, तो X कितना आगया हमारा 2 unit आ गया, तो 2 बटा 5 हो गया, अब हम हमको स्क्ष्वाइब निकालने के लिए, किसका value निकालने के लिए, तो इसका value निकालने के लिए, 2.5, 1% of 400 तो एक काव कतना value है? 2% तो एक के value कितना है? 2 था 200 इंटू 400 तो कर दिये answer आ गया कितना आ गया हमारा 20 answer आ गया कितना गया friends? तो 20 answer आ गया तो friends आज के से जमें इतना ही friends उमीद करते हैं कि बिलते हैं अगले इने से से जमें friends तो friends, आग किसमें इतना ही, मिलते हैं अगले इने सेशन में friends, इसमें कम से कम friends, 6-7 सेशन ओर करेंगे, उसके बाद ही ये chapter complete हो जागा, ठीक है friends, तो friends, thanks for watching.